हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा पाँच के विषय पर्यावरण अध्ययन के सप्ताह 7 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है पार्ट 7 पानी के प्रयोग। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन 1 है, रिक्त स्थानों को भरिए। फर्स्ट है, एक छोटा पत्ता पानी में जबकि एक मोटा तना पानी में। तो बच्चों यहाँ पर आएगा, एक छोटा पत्ता पानी में तैर रहा था जबकि एक मोटा तना पानी में डूबा हुआ था। नेक्स्ट है, यदि एक तिरछी रखी हुई प्लेट पर तेल की एक बूंद और पानी की एक बूंद गिरा दी जाती है तो की बूंद प्लेट में तेजी से जाएगी। तो किसकी बूंद जाएगी तेजी से? पानी की बूंद। नेक्स्ट है, एक फूली हुई पूरी पानी में क्या करेगी, तैरेगी या डूबेगी? तो तैरेगी। नेक्स्ट है, चावल पानी में घुलेंगे या फिर नहीं? तो चावल पानी में नहीं घुलेंगे। नेक्स्ट है, निम्न प्रश्नों के उत्तर लिखिए। समुद्र के पानी से नमक कैसे बनता है, अपने शब्दों में लिखिए। तो बच्चों आंसर है, समुद्र के पानी को जमीन पर क्यारियों की तरह बनाए गए गड्ढों में भर दिया जाता है। तेज धूप में पानी सूख जाता है और नमक के ढेर वहीं रह जाते हैं, जिसे मशीनों द्वारा साफ करके खाने योग्य बनाया जाता है। अब है क्वेश्चन, किन्हीं चार खाद्य पदार्थों के नाम लिखिए जो धूप में सुखाकर तैयार किए जाते हैं। तो बच्चों ऐसे खाद्य पदार्थ हैं पापड़, आम पापड़, सेवइयां और चिप्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रीना ने सुबह अपने घर पर गमले में लगे पौधों को पानी दिया। शाम को उसने देखा कि पौधों की मिट्टी सूखी थी, इसका क्या कारण हो सकता है? तो बच्चों आंसर है, इसका कारण पानी का धूप में वाष्पीकरण होना है। धूप में पानी के वाष्पीकरण का अर्थ होता है कि जो पानी होता है वो धूप में उड़ जाता है। नेक्स्ट है, चीनी या मिश्री के टुकड़ों को पानी में जल्दी घोलने के कुछ तरीके सुझाइए। तो बच्चों इसका आंसर है, चीनी और मिश्री के टुकड़ों को तोड़कर पाउडर बना लेना चाहिए। पाउडर को पानी में डालकर अच्छी तरह चम्मच से हिलाना चाहिए। मिश्रण को आंच पर गर्म करना चाहिए। अब नेक्स्ट है बच्चों, गतिविधि करके देखो। पाँच छह खाली डिब्बे या बर्तन लें, प्रत्येक बर्तन में थोड़ा पानी डालें। अब निम्नलिखित चीज़ों को एक एक करके लें और प्रत्येक बर्तन में एक चीज़ को घोलें। प्रयोग के लिए हर चीज़ की एक चम्मच लें। आपने जो देखा उसे निम्नलिखित तालिका में दर्ज करें। वस्तुएं हैं, घुला या फिर नहीं घुला। नमक पानी में घुल गया, मिट्टी पानी में नहीं घुली, पाउडर नहीं घुला, एक चम्मच दूध घुल गया और तेल नहीं घुला। अब नेक्स्ट है बच्चों, नींबू तैरा या डूबा। यहाँ पर आपको करना है नींबू का प्रयोग। एक गिलास या किसी बर्तन में पानी लें, उसमें एक साबुत नींबू डालें, आधा आधा चम्मच करके उसमें नमक डालें। क्या आप नींबू को पानी में तैरा पाए? तो बच्चों हाँ, नींबू जो है वो पानी में तैरने लगा। नेक्स्ट है, यदि हाँ तो नमक डालने पर नींबू क्यों तैरा होगा? तो बच्चों इसका कारण ये है, नमक के डालने पर पानी का वजन बढ़ जाता है, जिससे नींबू अपने भार से ज़्यादा पानी हटाता है और परिणाम स्वरूप नींबू तैरने लगता है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित चीज़ों को इकट्ठा करके एक कटोरी पानी में डाल दें। ध्यान दें कि वे पानी में तैरते हैं या डूबते हैं। ऊपरी रेखा पर तैरने वाली चीज़ें और नीचे तल पर डूबने वाली चीज़ों के चित्र बनाएं। यहाँ पर बच्चों चीज़ें हैं सेफ्टी पिन, सूखी पत्तियां, कंकड़, कुचला एल्यूमिनियम फॉयल, पेंसिल, प्लास्टिक का ढक्कन। आप अन्य वस्तुओं का भी उपयोग कर सकते हैं। तो बच्चों सूखी पत्तियां, पेंसिल और प्लास्टिक का ढक्कन जो है वो पानी में तैरेंगे। सेफ्टी पिन, कंकड़, कुचला एल्यूमिनियम फॉयल पेपर, ये सभी पानी में डूब जाएंगे। तो बच्चों आप इनका ऐसे ही पिक्चर बनाएंगे। डूबने वाली चीज़ों की पिक्चर नीचे बनाएंगे और जो पानी में तैरी हैं उनकी पिक्चर आप ऊपर बनाएंगे। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.